तो चलिए अब हम पढ़ते हैं क्या इस्ट्रक्ट्ट्र और इमोटाइल ऐसा मैंने क्यों बला क्योंकि एक हप्लिवाड शेल में ऐसा थूरी कि साइट प्लाजम ने पर इसके उपने साइटत्र प्लाजम को घटाना पड़ेगा तब यह हलका होगा और केवल हलका होने से काम नहीं चलेगा अपने energy forming apparatus mitochondria को भी specialized way में वर्क कराना परेगा ताकि खूब energy बने और खूब energy बनने से खूब moment करे ऐसा काम तरना परता espermative को espermative अपने अंदर cytoplasm को lose करता है देरे देरे तब जाके sperm बनता है और मैंने खाता है sperm एक elongated structure है आदम sperm कहीं सच्चर पहने वाले है देखिए sperm के structure देखिए यह क्या plasma membrane तो plasma membrane तो कभी काईब नहीं होता है अच्छे बताई एक cell के organically में मैंने आपको क्या का पढ़ायता है बहुत कुछ पढ़ायगा nucleus होता है mitochondria होता है एंडोप्लाजमी कर्टिकलम होता है ribosome होता है centiol होता है महुत कुछ पढ़ायता है कि नपढ़ायता है सब कुछ destroy हो जाएगा cytoplasm का cytoplasm का बोला है cytoplasm का और cytoplasm की बस दो चीज़े रख ली जाएगी तो पूरा रहेगा साइटोप्लाजम की दो चीज़े क्या एक तो क्या mitochondria और एक तो क्या mitochondria energy देगा इसने उसको रखना है और एक तो क्या centriol यह क्यों रखेंगे अभी बताएंगे रुष्टा इसका दो दो काम है centuryol का बाकि साइटोप्लाजम की सब कुछ डेस्ट्वाइ कर दे जाएगी गॉल्जी बोडी endoplasmeticulum रइबोजोम सब कुछ बो सब कुछ खातम सब कुछ खातम कर दो तो बताएंगे अब देखते हैं गटने के बाद जो structure बनेगा तो कैसा बनेगा तो सुनना लेकिन गॉल्जी बोडी मरते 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 गॉल्ची वरसाइकल्स बना जाती है और मैंने कहा था कि गॉल्ची वरसाइकल्स ही आगे चलके फीचर में क्या बनाता है याद आ रहा है लाइसोसो लेकिन और जिए होते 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 क्या करेगा लाइसुश्चाग और भू बैग इस टाइब से मिलता है बता रहे हैं जैसे कि मानलों की बैल्ट नहीं होता है इस टैप से बैल्ट लाइक इस टैप से होता है यह क्या गौजी वर्साइकल उन्हों उन्हों ने अपना शेप से मोडीफैटर लिया अरे बाए बताओ गौजी वर्साइकल्स के अंदर क्या होता है इंजाइम होता है मेरे इसके अंदर वह है तो आप इसका अलग नाम रखोगे कि ने रखोगे मुझे बताओं रखोगे रखना पड़ेगा इसका नाम है एक्रोश्म कान सबका बताएंगे तहले भी नाम सुनिए एक्क्रोश मतलब किनारे जैसा तो मतलब बोडी किनारे पर रखावा बोडी एक्रोश्म तो उसी के जस्ट नीचे नुकलियस नीडेगा अज़ा बताओ नुकलियस अंडरली हुमेन का कैसा होता है आपको मैंने बताया था है इसके अंदर प्लडी नंबर एंड है ठीक है अज़ा बताओ नुकलियस के अंदर जब सेल डिवाइड नहीं कर रही है अंदर में क्या मिलता है रिवा बतागी क्रोमेटीन या क्रोमजोम एक नॉर्मल सेल जो डिवाइड नहीं कर रही है उसके सेल के नुकलियस के अंदर क्रोमेटीन या क्रोमजोम क्रोमजोम गलत क्रोमजोम पढ़िये दुबारा क्या मिलता आतिक क्रोमेटीन क्रोमेटीन वह बहुत बढ़ियां से पढ़ाएं क्रोमेटीन मिलता है और क्रोमेटीन सही फ्रूचर चलके आगे बनता है तो अभी यहां पर डिएने इसके अंदर डिएने ने इसके अंदर डिएने क्रोमेटीन के फॉर्म में है यह लो तो आप लोगा सर्प्रोमेटीन भी तो आखिर डियेने के कंडेंसेशन सही बना होगा ना याद करो डियेने कंडेंसेशन जो पड़ाये थे दो आपकालि और सुपर इनल का बताय गया में रही कि यस तो पताओ अभी यहां पर यह पर इसके अंदर में हिस्टोन प्रोटीन नहीं है जब यह एस्परमेटी दी मौडिफिकेशन कर रहा था तो उन्होंने हिस्टोन प्रोटीन को हटा के यहां पर दूसरा प्रोटीन लगा दिया जिसका नाम है प्रोटामीन क्या नाम है प्रोटामीन अब लोग है प्रोटामीन क्यों लगा दिया गया प्रोटामीन इस्टोन के कंपरिजन में लो मौलिकुलर वेट रखने वाला प्रोटीन है हम तो चाहते हैं कि इसमा भजाए औरहीं दोनों मिल्कें उसका जनेटीक credit मिल्ड़ और यह दोनों मिल्के क्या बना रहा है हैपलोड नुिकलियर्स तो हम पूकलोड क्या होगे अदर क्या थे मैनी कि ऐस पर्म मलग है अब लोग है कि ऐस परम को डाइजेस्ट करेंगा नहीं कि ऐस परमके अंदर ग्रक्री या आगए एक प्रकर जेए बोल सकती बना किस है गॉल्जी बोडी से बनाया तो गॉलबाद तो दो इस ट्रेक्टर होगा क्या एक्रोस्व और प्रभार क्रेम स्ट्म और वाहर आरे नहीं रे नहीं रे शेल मेंगने क्युं इसके बार शेल मेमरें ना ऐलो यहां से यहां तक यहां से अब क्या बोलोगे फेड आप संप संप है अब नीचे जाके थोड़ा सा कंटीनी हुई लाइक दिस ऐसे ऐसे सब्सक्राइब और यहां पर अच्छे याद करो मैंने बताया था आपको कि सेल में स्टेंट्रियोल वन पेयर होता है वन पेयर सेंट्रियोल है कि तो वो दुन सेंट्रियोल आपस में अय। दिया कि सेंट्रियोब यह रहां और सेंट्रियोल पर नेटियर डिगरी पर है बताओ कौन इस पम के हेड की तरफ है किनारे की तरफ है उपरवाला और नीचे वाला हेड के किनारे के अपोजी डारेक्शन में है तो बताओ जो इधर किनारे के तरफ है उसको क्या बोलते हैं यह इधर वाला ऐसे बोलो कौन नुकलियस के पास है तो यह वाला तो इसको आप बोलोगे प्राग्जीमल इसको आप बोलोगे प्राग्जीमल और कौन यूकलियस से दूर है ये वाला तो इसको क्या बोलो डिस्टल अरे दोनों क्या है सेंट्रियोल है प्राग्जीमल सेंट्रियोल के माइकुरु टुबल एरेंजिमेंट मैंने सेल बाल्यूजी में पढ़ाया अक मुझे ब्लाति हो वुष में पुश रहा हूं माइकर टुबल का एघ्रेंजिमेंट का फ्र्मूला 9 9 2 C9 प्लेस जिरॉ है 9 5nio को नाइन प्लस दूच्बांइब 10 में 9 यह संट्रीओं में 9 यह संट्रीयॉल में 9 इस यह बोलामा संट्रीयूल और बैसल बोड़ी का का एक जैसा होता है structure और स्टीलिया फ्लेजिला का एक जैसा होता है तो यह संट्रियोल है नाइन प्लस टू अरेंजमेंट रखने वाला ठीक है अब समझना ध्यान से अब क्या होता है कि यहां पर कुछ खास परकार के प्रोटीन फाइवर मिलते हैं कहां पर यह हेड के जस्ट इस बेस पर यह पर और इस प्रोटीन का नाम है आश पर प्रोर को नयम एंशा है है के थोड़े दूर ऐसर कर प्रदूर ऐसा continue होती है ऐसे और इसी दौरान यह क्या करता है कौन जो डिश्टल सेंट्रियोल है यह आगे continue कर देता है इसे और पता है इसके अंदर ना इस्ट्रक्ट्र वैसे ही है जैसे सेंट्रियोल में है जैसे सेंट्रियोल में है मत्रवाई इसको आप 3D में समझने की कोसिस करो किनारे किनारे 9 मैक्रोट्पूड डबलेट के फर्म में और सेंट्र पे दो सिंग्लेट के फर्म में और यह पूरा का पूरा आपको अगर यह आपने आपने लिस का टायने स्पमका आप तो लोंगी टुबनल सेक्षन पड़ रहे हो ना तो यह ऐसे करके दिखेगा इसको पता क्या बोलते हैं इसको एक्जोनीम या एक्जोनीमल फिलामेंट या एक्जोनीमल फिलामेंट बतावती अगर डिश्टल सेंट्रियोल से ही और इजने गौल दिया है है अब समझे न है या आघो एक्जोनीम का क्या रहा होगा नाइन प्रस टू यह रहा हो यह और बताओ अगर ऐसा है कि इससे आगे यह hackedable arrange हो रहा है centriol like manner में तो कि हैं इस distor centriol को basil granules बूढ सकते हैं basil body की तरेक्ट कर रहा है अब समझे ला यहां पड़े क्या है 9 एक्क्जोनीम यह एक्जोनीम यही खतम नहीं हुआ यह आगे तक continue हुआ है आगे बहुत लंबे दूर तक कंटीनुवा है आगे बहुत लंबे दूर तक कंटीनुवा है आगे बहुत लंबे दूर तक कंटीनुवा है आगे बहुत लंबे दूर तक और आगे चलिके फ्लारमे मेंब्रेन एक दिगजा के खतम हो इसके अलावा यह यहाँ पर जैसे एक्जोणी में इसके चारोर ऐसे 9 और भी प्रोटीन के फैवर बना दिये 9 और भी किनारे किनारे और तर प्रोटीन फैवर बना दिये तो मालो कि आप इसका लोंगी टूनल सक्षन पर रहे हैं तो नो तो नहीं दिखेगा मालो एक ये रहा, दो, तीन, चार, पांच, मालो पांच आपको दिख गया 9 गो ऐसे और समय से 2 गो तो नीचे तक चला गया, यहां तक यहां तक चला गया, दो गो और बाकिस सब इसी में रह गया, यह वाला दे बीच वाला चेंबर है ठीक है, तो आँ आप समझें और, इसका नाम क्या बोलोगँ आप, इसका नाम बोलोगे asking आउटर, प्रोटीन, फाइबर लई, इसका रइंजिमेंट क्या है सुनना है, यह किनारे כिनारे से नावगो से और, एसा कोई फाइवर नहीं है तो आप बोलोगे कि नाइन प्लस जीरो है अरे मतले साइड से नौगो यह मैक्रोटूबल का अरेंजमेंट नहीं बस ऐसे जान रख लो कि नाइन नाइन आउटर प्रोटीन फ्राइवर है बस जिसमें से दो को नीचे तक चला गया एक और दो ठीक है आप समझे यही पर पाई जाती है माइटो कॉंट्रिया लेकिन माइटो कॉंट्रिया मैं आपको माइटो कॉंट्रिया पढ़ायता है तो माइटो कॉंट्रिया का सेफ पढ़ाय था यह डिसकोडल होता है माइटो कॉंट्रिया ओभल होता है इस पैरिकल होता है लेकिन यहां पर माइटो कॉंट्रिया सिंगल माइटो कॉंट्रिया इस ट्रैप से क्या हो गया मोडिफाय हो गया यह माइटो कॉंट्रिया अब बताओ यह तो है माइटो कॉंट्रिया माइटो कॉंट्रिया और माइटो कॉंट्रिया के इस इस्ट्रक्चर का पता लगाने वाले सैंटिस्ट की माइटो कॉंट्र लेयर बोल दो एक जग बचा रहेगा बस यहां बस में टैटोकि सेल करते हैं जो हुए कि क्यों चाहिए चाहिए तो एसल को बोढ़े आ के सद्uesta वालतित च्सलाने के कि लेख बोलता है मैं चीट का बोलता है में चीट बहुत रेंगे इलदन मेंचे Marxjan यहां को फॉर्चीत आया था फीमियल में यादा है लेभी आमाहिन नहीं वह रहा जहां पर फूज किया पीछे की तरफ फिर एनस की तरफ जारा था फॉर्चीत यादा है यहां मैंचीत अब यह पूरी पार्ट कहां यहां से लेकर यहां तक यह अलग नाम से दना जाएगा जिसमें और फिर यहां से यहां तक यह अलग नाम से दना जाएगा उसके बदनीचे अभी बता रहे है इसको बोलेंगे हम लोग नेक ऑफ इस्पम क्या बोलेंगे इसको नेक ऑफ इस्पम इसको हम लोग बोलेंगे हो गया है अब यहां से यहां तक वाला पोर्शन जहां तक दो को क्या चला गया है यह वाला आउटर प्रोटिन फाइबर इसको हम लोग बोलते हैं प्रॉक्जिमल पार्ट अफ क्या बोलते हैं इसको हम लोग प्रॉक्जिमल पार्ट अफ तेल और इसका अर्रेंजमेंट आप पूरा पूर्ट कर लाएगा डिच्टल पार्ट अफ पडिच्टल पार्ट अफ इस इप और इन दोनों को मिलाकि हम क्या बोलेंगे तैल तेल आफिस्पम क्या बोलेंगे यह होता है इस फंप का इस ट्रॉक्चर अब इसमें एक एक पार्ट काम भी बता देंगा रुख जाओ स्ट्रेक्शा समझ में आ गया कुछ नहीं सिंपल है अब आप देखो कहां यह इस परमेटीर गोल गोल हुआ करता था और कहां यह इस पंप एक करके मैं आपको इसका काम बता रहा हूं सबसे पहले समें क्या है एक्रोसों इसका स्क्रीन सॉट ले लो जली से कुछ चीजिए आ वैसे होगा तो मैं फोटो भेज़ दूंगा अब्लेट कर लेना चलो तो अब एक एक करके इसका काम देखते हैं वह तो किसी भी सेल में में तो होना जरूरी है तभी तो सारे चीरेंदर में लोकेट रपाएंगे इसमें सबसे आगे किनारे पर क्या एक्रोसों में तभी तो अंदर घुसना होता है तो उसमें हैल्प करता है यह एक्रोसों का एंजाइन और उस रियक्शन को कहते हैं एक्रोसों में रियक्शन तो बताए परेंट्रेशन और एग मेंब्रेन दूरिंग फर्टीलाइजेशन अब आते हैं नुकलियस नहीं होगा तो क्या केवल फीमेल अपना नुकलियस देगी अथा सपोच करो केवल फीमेल का सगेंडरी उससा जो बनता है इसके दौरान ऑविलेशन के दौरान केवल वही आगे चलके बच्चा बना देता तो बच्चा हो जाता है अप्लोयड वाला और चलो माल लेते हैं कि फीमेल के ही तो हैप्लोयड शेर इल्ट लेज आपस में फ्यूज करके दीफ्लोयड शेर बना लेते हैं माल लेते हैं उससे बच्चा बन जाता है तो पिर मेल का नेचर में को रोल रहता किया तो नहीं होता और मेल अगर नहीं होता तो क्या नुकूसान होता है यह संग्यों कि मेल अपना विमेल अपना papadri प्रफिमेल में अलग जनेटिक इन दोनों के फ्यूजन से बच्चा आएगा तो बच्चा पैरेंट से अलग होगा क्योंकि एक बच्चा का अपने माई से 23 कुरम जो मी पूरी तरीके से मिलेगा 23 नहीं मिलेगा बाप से 23 मिलेगा 23 नहीं मिलेगा तो बच्चा जनेटिक के मामले में पैरेंट के तुलना में एक पैरेंट से 50 पर्जेंटी मैचिंग रखता है यह बात मैंने डियने फंगर प्रिंटिंग में भी बताया था अगर याद हो तो बोला था ना तो कुल मिला के बात यह कि अगर ज्यादा नंबर आप सेल मियोसिस के आएंगे तो ज्यादा जनेटिक वरिएसंस लाएगा क्योंकि मियोसिस के दौरान क्रॉसिंग ऑबर होता है और इसलिए यह स्पम यह भी मियोसिस का प्रॉड़क्ट है और उदर से अलग के अगर यह स्पम अपना नुकलियस लेके वहाँ जाकर अपना जनेटिक मटरियल देगा तो जो बच्चा हैगा उसमें जादा हो मैंने एक्रोसोम की मैंपरेंगा तोड़ेगा लेगन इस एक को फिर परिनेंट्रेट करके अंदर चला जाए तो अगर आगे का पार्ट रिजीड नहीं होगा तो क्या अंदर जाना संभव है नहीं न तो यह परफर्टोनियम क्या करता है यह प्रोटीन फाइवर है यह क्या करता है इस पूरे स्पम के हेड के बेस को एस्ट्रॉंग बना के रखता है ताकि एक्रोसोन का इंजाइन एग की मेंबन को गला दे और पूरा स्पम जल्ली से अंदर घुचता है तो परफर्टोनियम का काम होगे है अब अब अज़ा प्रोग्जिमल सेंट्रियोल प्रोग्जिमल सेंट्रियोल का काम होगे है ज़ơn कम आड़ाम光 अब अशर्गवफर्टोनियम का कैम है यह नीचे जाके पूरे टेल रेजन में और तेल रीजन पीछे कि सरफ देको अब चलों हें heti rockyhealth एंजाइंग की एक्टिविटी होती है डाइनिन आर्म में वंहाई ग्र्हें तो इसे क्या होगा इसमें बुमेंट आएगा और पीछे का कोई करेगा तो इसे-से-से घिलेगा अब लोग वह सब सर्णेरजिग आए गए तो यह इनर्जी इनर्जी बना के देगी में पूरे टेल पाच को मिडिल पीस में यह नहीं होगा मुवमेंट नहीं होगा किसमें इसमें तेल का काम समझ में आगे हैल्पिंज स्विमिंग आफ इस पंप साइट अप्लायर में थोड़ा बहुत निउट्रेंट देगा और आउटर प्रोटीन फैबर क्या कर रहा है बस वह मिडिल पीस को चारोगर से स्ट्रेंथ दे रहा है और कोई काम नहीं होता है अब पता है इतना सब कुछ के बाद एक स्ट्रक्चर और पाइडाता है क्या यहा है रिंग centerione यह को बोलते एनिवलस को क्या बोलते आनियूलस अब लोगों कह सार इसका क्या काम है अभी तक नन नहीं है इसका काम अभी तक अन्नन हैं अचा इस scricบ को ढूंतने वाले ॹी जेशन्स को जेडस सुन्स जेढ और चलीट रिंग है जैंसन्स जैंसरिंग offend कर जा काम इसका एडजक्ट किसी को अभी तक नहीं पता है बस पाया जाता यह पता है अब बताओ अब आप पूरे स्पर्प के एक एक स्ट्रक्चर के बारे में जानते हो किसका क्या काम है अब मुझे बताओ है तो है उगया तो है अगर मैं बोलू इन चार पाट है इसमें से कौन एनर्जी चेंबर की तरह कर रहा है बोलो रिवा कौन एनर्जी चेंबर है तरह एड़ नहीं मिडिल पीश तुक्का मार देते हो मिडिल पीश बाई जहां मैटो कंडर आगा वहीं ने अनर्जी चेंबर होगा यार मैटो कंडर तो यह है ना इस इस एनर्जी इस इस एनर्जी चेंबर कि अब इसे बोलो कॉन इस पम के स्विविंग में हेल्प कर जाएज कावर कर रहा है आर्ज भीसाओं कौन एक बताओ कौन एक में इनको पनिट्रेट करने में काम आ रहा है कि एड़ कराने के लिए जिमयवार है रिभा कि अरे अभी पढ़ाएं कि लिवेस फर्टिलारेशन के बाद होता है कि अधिक बोलो नेक नेक सही आंसर है रिभा क्लास में ध्यान बढ़ाओ कि अभी बताएं यह प्रोक्जिमल सेंट्रलों का कामी है है तो यह कहां है नेक वाले रीजन में तो नेक हैल्प करेगा क्लिवेस यह सारे पार्ट है संपर के आपको यह अब क्या कर रहा हूं इसका स्क्राइब काट के आपको पढ़ाओंगा क्यों पराओं आपको फोड़ांडिनिंग यह देवलप रहेगा देखें है आजको ढूंव ट्रांस भाद्र सख्थर्ण सो बताओ फ्रांस भाद में किनारे किनारे तो देखेका लाय्मा में नहीं कि नहीं कि नहीं दिख जुक्ट विचो Rat अलद कि बेट सिर्ट्ट अमने बताओ या मैं किसका श्रक्ठार परह रहा हूं मैं आपको को परहहरást एक मिड़ीष्ट करन। तो इसके चारो और आपको इस पंक का दिखेंगा दिखेंगा लेयर इस प्रुपा पर हो Wikum करें एऽ कमी स retreat है कि है कर नंद आधो मिध्य है तुर्ण थोरा सा न बचा अज एक वो यहां ठोड़ा साौ ऑपrás इसको बोलते हैं मैंचीत क्या मैंचीत तो क्या हो गया साइटो प्लाजमिक लियर मतलब मैंचीत इसके अंदर क्या मिलेगा कि आउटर फाइबर बहुत बढ़िया कितने नंबर उसके नाइन तो इसमें यह कैसे होगा ऐसे होगा ऐसे युकि मैं आपको ट्रांस्वर्ट प्राड़ा हूं अंदर की तरफ लो मैं नाइन यहां पर बना देता हूं यह देखो एक है कि दो तीन चार पाँच छे ताथ आट और नुक इसका नाम लिग दू में दली से क्या यह आउटर आउटर रोटीन फाइबर आपको नंबर भी दिख रहा होगा है आपके अब उसके अंदर बतावातिक क्या मिलेगा यह है ड है जोनिर से एक मिलेगव लेकिन अब एक्वण नीम का इस प्रक्टर तुम्हें बताना है कि मैं 9 प्लस तुगो कैसे बना उग नाएन इसी तरह होगा बीच में तो संटर this होगा कि डबलेट होगा है दबलेट में बाहर वाला विद्व डबलेट कर देंगे रूख जाओ कि अब डबलेट कर देंगे अब अब लोगे सार इस परम का ट्रांसफर सकतन एंसियाटी में तो नहीं है आँ नहीं है पर आ रहा हूं मेडिकल कोलेज में काम आएगा और कुछ उसके अंदर क्या है एक और माइक्र टेब लेट होगा है कि अधिली तो मैं कि अधिलीट कर दो पहले इसके बारे मी क्या लिखूँ इसके बारे में लिख लेता हूं इसके बारे में इनर पीम्टी इसके बारे में इन दोनों को मिला के क्या बोलेंगे यह दो जोडने वाला लिंकर भी हुआ करता था कुछ याद है इसके इनर वाले और इसके आउटर वाले ऐसे करके भूल गया अधर बूल गया ऐसे करके पढ़िये याद आजाएगा आपको तो यह तो क्या हो गया अधा लेट लिंकर को बोलते थे एबी लिंकर वहां पर डब खेंटर में अधर बेंगे काल्टर उत्व मासा होगया कि वाइक्रो कुछ फ कर दूट तुम्राइब तो सिस्केन और आ यहां चाहिए जेंगण और यहां अलग करें ऑब सेट्थे है तो प्रोटीनेसस्चीत होता है जो इनको ऐसा करने के गेर के रखावा हुआ थिए तो इन दोनों को मिलाके मैं क्या बोलूंगा इसको कि वियूट कि कि मतला हो मैं फुल फॉर्म नहीं लिखूंगा आपको खुद लिखना होगा कि यह भी क्या है इंगलेट कि इंगलेट कि में अब यहां से याद किजिए मैंने आपको बोला था कि रेडियल स्पॉक निकलता है हो ऐख को ढग्रार है कि देुजμο कर डिया है अरे हर इनर मैको टिबूल से रेडियल इसपॉक भूल गए क्या कुछ याद होओ इंडियो है कि याद है कि भूल गए cartoon एयो यह तो डैणिविदा इसके बाद यह क्या है यहां पे बहुत सारे निकले थे यादे के भूलगता से किसका नाम यही तो डैनीन आर्म है यही तो अटिपेज अक्टिविटि सो करेगा इसी इमें टिपेज अक्टिविटि पूरा का पूरा इस्ट्रेक्चर आगे मूव कर जाएगा है कि नहीं रेडियर स्पॉक से बेस से यह डाइनीन आर्म निकला होता है तो तो क्या है डाइनीन आर्म यही एक्जोनीम यह एक्जियल फिलामेंट गोल जो अभी एक्जोनीम फिलामेंट बोल जो एक्जोनीमल कि लामेट और बताओ इसकी अर्णिमेंट आपको कितनी दिख रही है नाइन प्रस टू दिख रही एक ने दिख लेगे और इसके बाहर नाइन क्या है नाइन आउटर परिफेरल आउटर प्रोटीन थाइबर है कि नहीं अगर मैं इस फीगर का नाम दिखने था ह मेडल पीस मेडल पीस ऑफ एस तंब लो कि इस ट्रक्टर के लिए और ज्यांत कर रहे है कि इसक्रेंज शॉट लो कि इसक्रेंज सॉट्ट लो कि इसक्रेंज लीए ले लिए आपके नोट बूक्त पर यहां पर जाके स्टम का स्ट्रक्टर समाख जोगा जितना मैंने परादियत नहीं परागते हैं कि इस बार एड़ किये हैं इस बार का पेपर का लेबल देखते हैं और जब से सुने हैं कि फिजिक्स अटने वाला है यह सब लगकी नीदी को भी नहीं पराएं विडियो देख रही है अभी इस वार सुने हैं कि फिजिक्स बस जस्ट ऑप्सिनल पर रजाएगा बनेगा कई घ्र आएँ वाड़ेंगे को बनाना चाहिए को देखते हैं आयँ टैक्क्निक्स को समझ जAt रहा तो क्या कर रहा हैli बच्चा कर रहा है लाने के लिपा लगा रहा था देखो न कुछ दिन में न्यूज आ जा जाएगा कि 2022 से देखो 2022 से हो या ना हो 2023 से तो कनफर्म फिजिक्स एज ऑप्शनल पेपर रहेगा जैसा मेरा विश्वास है इस स्पर्म के स्ट्रेक्टर में एडिशन कर लेना गलत कुछ हाँ तो कि अपने एसाफ से तुमें कर रहा है तो यहां पर देखो यहां पर यहां पर यह तो एक पर ले लेना पर पहले कि बनाके चिपका देना ताकि इस से भी कुछ उनाय तो आपका बन जाए तो इस आ अगले मिटिंग में एक छोटा सा टॉपिक हम ले लेंगे तुमको कि क्लास आना है कि आट चालीश चलो ठीक है चोटा सा टॉपिक हो जागा है इसको देख लो जली से फड़ लो